चलो भाई, चालू Appi के थ्रू हमें ये बात तो जानने को मिली कि अगर बाल कटवा कर आ जाते हैं तो इंसान लगते हैं, उससे पहले शायद कुछ और ही लगते होंगे। हाँ, फ़नी भाई ने ज़रूर हैवान कहा है, लेकिन उन्होंने हैवान ज़रूर कहा है, लेकिन इंसान का अपोजिट तो भाई कुछ और ही होता है। ये कहते हैं ना <laughs> इंसान लग रहे हो, यानी कि इंसान के अपोजिट कुछ और ही लग रहे होंगे। जैसे फ़नी भाई को जो है ना, ये हमारी जो चालू Appi है वो आजकल भालू लग रही है। <laughs> सही है, सही है। और एक फ़ोटो शेयर करूँ ज़रा स्क्रीन की तरफ देखिएगा। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली मेरी video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। पूरे व्लॉग में ये बार बार एक ही बात को क्यों बार बार गिना रही हैं, मैं मीठा नहीं खाऊंगी, मैं मीठा नहीं खाऊंगी। चाय तुम मीठी पी रही हो, बाज़ार में चाय मीठी पी रही हो, बाहर जाके चाय मीठी पी रही हो, तो मीठे की क्रेविंग तो तुम दूर कर ही लियो, क्योंकि जब चाय लवर होते हैं ना उनको मीठे की क्रेविंग नहीं होती है, वो चाय से संतुष्ट हो जाते हैं। तो फिर क्यों इतना गुनगुना रही हो भाई, क्यों गा रही हो इतना? किसी ने कहा थोड़ी ना, तुम्हारे मर्ज़ी के डिपेंड, मर्ज़ी पर डिपेंडेंट है। चाहो तो कसम तोड़ दो और चाहे तो उसको चुपचाप से फॉलो कर लो। अगर अम्मी ने और ख़ुद ने दोनों ने एक दूसरे की भलाई के लिए कसम खाई है तो क्यों बार बार गिल्ट फील करती हो, मैं मीठा नहीं खाऊंगी। और जब कह रही है मैं नहीं खाऊंगी तो पीछे से रुखसाना बाजी बोल रही है मुझे दे देना मैं खाऊंगी। तो फटाक से सब फनी भाई, भाई साहब क्या नीयत ख़राब है इन लोगों की। वो तो खुद के पैसों से खरीदी हुई नहीं है, किसी ने दी हुई है, तो उसकी बात की बात है, कहते हैं नहीं नहीं मैं खाऊंगा, मैं खाऊंगा, मुझे बहुत पसंद है। अब जो भी सामान आपका यूज़लेस होता है, क्योंकि आपकी मैडम को बहुत ज़्यादा शौक़ होता है ना, अंदर से उनको शौक़ निकल निकल के इस चीज़ का आता है कि मैं रेनोवेट करा लूँ, क्योंकि उससे वो दिखा दिखा के content कमाती हैं, उससे पैसा च-, कमा लेती हैं। तो भाई पुराना सामान फेंकने से तो अच्छा है ना कि कम से कम आपके हेल्पर के काम आ जाते हैं। उसको भी जता के कह रहे हैं आधे से ज़्यादा सामान तो ये उठा के हमारे अपने घर ले जाती है। वाह फ़नी बाबू, दिल से छूट नहीं रहा ना पुराना सामान भी, सोच रहे होंगे ना इसको भी बेच के पैसा आंटी कर लें। एक एक करके सबको शॉपिंग पे ले जा रही हैं, एक साथ चली जाएंगी तो भाई वो जो बार बार मौका है घर से बाहर जाने का वो कहाँ से मिलेगा। और हाँ, हर बार अलग अलग जाके अलग अलग दुकान पे content शूट करने का मिलेगा, वो सारा content या तो एक ही व्लॉग में देख लो या फिर हर रोज़ बाहर जा जाके ना अलग अलग content शूट कर लो। तो चालू Appi को ये भी तो चाहिए था ना। और देखो हमने बात उठाई थी ना, तो चलो फ़नी भाई ने कम से कम एटलीस्ट इस बात के लिए कंसिडर किया और उन्होंने फिर ये बोला कि कल तुम रोज़े से थी ना तो मैं तुम्हें पाँच सौ रुपये दूंगा। तो उन्होंने कहा कपड़े तो दूंगा अलग से, लेकिन पाँच सौ रुपये भी दूंगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा है ना पहला रोज़ा रखते हैं बच्चों तो बच्चों को गिफ्ट दिए जाते हैं। और ये देखो ये जा रही हैं अपनी ननद के यहाँ रोज़ा इफ्तार में और खाली हाथ हिलाते हुए डुलाते हुए लेकर जा रही हैं। क्या भाई फ्रूट्स, मिठाई, कुछ गिफ्ट्स कुछ नहीं ले जाया जा सकते थे, कपड़े कुछ भी ऐसा जो उनको उनके घर के लिए या उनको जो है एक तरीके से जाते हैं ना मैनर्स होती है कि भाई किसी के घर जा रहे हो, और वो भी आप तो घर की बेटी के घर जा रहे हो, तो अभी कुछ नहीं, हाथ हिलाते हुए बस यूं ही चले गए और यूं ही पहुंच गए। बाजी के यहाँ रोज़ा इफ्तार है, नोट किया आपने, बाजी के यहाँ रोज़ा इफ्तार है, लेकिन ननद को जो ना इतनी फुर्सत नहीं मिली कि उनको दिन में फ़ोन करके ये पूछ ले बाजी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है हेल्प के लिए तो मैं आ जाती हूँ, जबकि वो एक ही मोहल्ले में पास में रहती हैं। यहाँ तो ऐसे चले जाती हैं। मैं आपको बताऊँ फिर लोग कहेंगे अपनी तारीफ़ करते रहते हो, तो भाई अगर तारीफ़ के लायक मेरी भाभी हैं तो भाई मैं तो करूँगी तारीफ़।
मैं अगर मेरी आँख की प्रॉब्लम अभी हुई थी, जैसे आपको सबको पता है ऑपरेशन हुआ है, तो मेरी भाभी ये कहती रहती थी कि मैं रोज़ाना यहाँ से खाना बना के भिजवा दूँगी, जबकि बारह तेरह चौदह किलोमीटर पड़ता है मेरे घर से मेरा मायका, क्योंकि मेरा लोकल ही है, ज़्यादा दूर नहीं है। बट वो फिर भी ये कहती थी कि मैं डेली बना कर दे दूँगी क्योंकि परी को मुश्किल होगा। तो मैंने उनको कहा नहीं, परी ने इतना तो सीख लिया कि वो बना सकती है। और टचवुड मेरी हेल्पर भी बहुत अच्छी है कि वो इतना काम उसके बाद होने के बावजूद भी वो बना कर दे देती है। तो भाई मैं तो इतनी ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मेरी अम्मी नहीं है अब, लेकिन मुझे मायके का महसूस ही नहीं होता कि मेरी अम्मी अब नहीं है। तो ये होता है ननद भाभी की बॉन्डिंग, भाभियों का प्यार। परी का बर्थडे किया था मैंने, तो वहाँ पे मैंने कुरान खानी रखी थी, तो कोई पंद्रह सोलह बच्चे बाहर से आए थे, दो मौलाना थे और कुछ कुछ खास खास रिश्तेदार थे। जैसे मेरा पूरा अपना मैके के लोग थे, मेरी चच्ची चच्चा थे और मेरी जो हस्बैंड की बुआ है वो थे, उनके घर से दो तीन लोग थे और मेरे इन लॉज के पूरी फैमिली थी। तो कुल मिला के चालीस पैंतालीस पचास लोगों का अरेंजमेंट था। तो भाई मैं तो जैसे खाना तो ऑलरेडी बाहर से बनकर ही आया था, बट मुझे कुछ ज़्यादा ना मेहनत करनी पड़ी क्योंकि मेरी भाभियाँ अपने आप आती हैं, वो अपने आप ही देख लेती हैं, खाना खिलाना, उठाना, सब समेटना, सारी चीज़ें रखवाना और उसके बाद बैठकर खूब सारी ढेर सारी बातें करना, उसके बाद तसल्ली से चाहे भले जाने में देर हो जाए लेकिन वो सारा समेट कर तब जाती हैं। मतलब ये होता है भाभियों का कि अपने ननद के घर पे आ रहे हो तो उसको किस तरह से करते हैं। हालांकि मेरी बहनें भी कम नहीं है, मेरी बहनें भी ऐसी हैं, मतलब वो जब घर पर आती हैं ना तो मुझे ये नहीं लोड लेना पड़ता कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बहन बेटियों का, बहन भाभियों का और बहनों का, भाभियों का ये बॉन्डिंग जो है ना वो अपने आप ही ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाती है, जिसमें कि आपस में इतनी प्यार मोहब्बत खुद ब खुद हो जाती है। और इनका रिश्ता देख के तो मुझे वाकई में बहुत ज़्यादा अंदर से ऐसा था, ऐसे भी रिश्ते होते हैं क्या, क्या सचमुच में ये ऐसे ही रिश्ते हैं? अरे तुम्हें तो मनचाहा प्यार मिला है, तुम्हें तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है उनकी मर्ज़ी स्टार्टिंग में नहीं थी लेकिन बाद में तुम्हें एक्सेप्ट कर लिया था ना, तुम्हें तो उनका लिए ना जाने कितना कुछ करना चाहिए था कि अगर आज वो राज़ी नहीं होती तो शायद आप इस घर में बैठी ना होती, फ़नी के साथ फ़नी की बीवी नहीं बनी होती, तो तुम्हें तुम्हारा छः सात साल का आठ साल का जो भी लटका हुआ प्यार था वो नसीब नहीं होता अगर ये तुम्हारे बहन बहनोई जो हैं, यानी कि तुम्हारी जो बाजी हैं और उनके जो शौहर हैं वो राज़ी नहीं होते। क्योंकि अगर घर की बेटियां मना कर देती तो इनके मम्मी पापा तो बिल्कुल भी नहीं करते, क्योंकि उनकी एक ही बेटी दामाद है और एक ही बेटा है, और अगर बेटी दामाद मना कर रहे थे तो वो बिल्कुल अगर वो अड़ जाते अपनी बात पे तो किसी भी एंगल से आप जो है ना वहाँ पर नहीं आने वाली थी। तो हाथ हिलाते हुए ऐसी चली गई, मदद के लिए पूछा तक नहीं, फ़ोन नहीं किया, गए नहीं वहाँ पे, और तो और वहाँ पे भी जाकर ना <laughs> महारानियों की तरह से अपने आप को समझ रही थी, बजाय इसके कि वहाँ पे जाके हेल्प कराती, खाना खिलाते, लोगों को सर्व कर कर देते उनसे। जहाँ लेडीज़ थी आपके अलावा और भी तो लोग लेडीज़ आई होंगी ना उनके भी घर कुनबे की, मोहल्ले की, पड़ोस की, तो उनको जाके मदद कराना चाहिए था, खाना खिलवाना चाहिए था।
मतलब बच्चे जो है शरारत करते हैं अगर मदरसे में या स्कूल में, तो वो जो बच्ची मायशा है छोटी, वो शरारत करके आ गई तो चालू Appi कहती है कि इसने मेरा नाम रोशन कर दिया। वाह चालू Appi, इसका मतलब तुम ये बताना चाह रही हो कि तुम ऐसी बदतमीज़ और ख़तरनाक थी। अब वो जब बाजी के घर से खाना पीना खा के आ गए थे तो वहाँ से उन्होंने पैक करा कर भी दे दिया होगा, क्योंकि एक ही मोहल्ले की बात है, खाना बहुत सारा बनता है देग में तो वो बच जाता है तो वो बांट दिया जाता है। उस खाने को डब्बे में पैक करके और रोटी लेके निकल पड़ी है रात की शहजादी। कहाँ पे? अपने खाला के घर, क्योंकि शब कदर की रात है तो खाला के घर बैठ के बिताएगी। वो शब कदर की रात अपनी सास के साथ बैठकर यहाँ पे इबादत नहीं करेगी, उनके साथ बैठो, दो चार बातें करो, उनके साथ कलमे वगैरह पढ़ लो, उनके साथ इबादत कर लो, उनके पैर दबा लो, उनसे दिन भर की बातें करो, उनका मन बहलाओ, उनकी मन की पूछो। कई कई महीनों में आप लोग आते हो और उनको कई कई महीने में आपको साथ मिलता है। अपनी ननद से कुछ तो सीखो, वो भी तो यहाँ पर रह सकती थी ना, लेकिन वो क्यों अपनी सास के पास वहाँ जाकर रह रही हैं? क्योंकि वो काफ़ी दिन बाद आती हैं। सनी को हो रही है बहुत ज़्यादा खुशी जाने की, पता है क्यों हो रही है? क्योंकि ये चली जाएगी तो मैं आराम से जो भी मेरा टाइम है वो स्पेंड करूँगा अपने दोस्तों के साथ। यहाँ होती है तो दिन रात फ़ोन कर करके कर करके उसकी नाक में दम कर देती है। अब खाला के घर जाएगी तो वहाँ पे थोड़ी देर के लिए तो कम से कम मुझे भूलेगी और मुझे आज़ादी मिल जाएगी। तो कहते जाओ जाओ तुम पाँच छः दिन के लिए चले जाओ। और बेचारे इतने दिल से चाहते हैं कि चार पाँच दिन रख लो, चार पाँच दिन रह लो, चार पाँच दिन चले जाओ। खाला तक से भी कह दिया कि रख लो चार पाँच दिन के लिए इनको अपने पास। देखो रोज़ा खोल के आ गई थी वहाँ से, और उसके बाद अगर ये निकली होगी तो डेफिनेटली आठ साढ़े आठ बज रहे होंगे, नौ बज रहे होंगे जब ये खाला के घर आई है। अगर उस टाइम पर कोई सो गया है, जो कि नॉर्मली गांव लोग में आम बात है कि बच्चे जो हैं सो जाते हैं, बड़े भी सो जाते हैं, जिससे कि नींद पूरी हो जाती है। और जब रोज़ा रखते हैं ना तो सारे दिन जो है ना बड़ा अजीब सा लगता है, और जैसे कुछ खा पी लेते हैं तो उसके बाद ना अजीब सी बॉडी में सुस्ती सी आ जाती है और फिर नींद सी लगी जाती है। और जबकि वो तो पढ़ रही थी तो पढ़ते पढ़ते वो सो गई, तो कहती है क्या मनहूसियत फैला रखी है भाई, ये शब्द क्या जबान पे बैठा हुआ है इनको, अपनी माँ को, मामू की बेटियों को, जिसको मर्जी मनहूसियत मनहूसियत बोलती रहती हो, जबकि खुद सबसे बड़ी मनहूसियत है कि जिनका सोने उठने का कोई टाइम ही नहीं है, पूरा दिन रोज़ा रख के सोती हैं। यूँ कहते हैं सुबह के टाइम जो है ना नेकी के फरिश्ते आते हैं रिज़्क बांटने के लिए, उस टाइम ये सोती रहती हैं तो उनको ना फरिश्ते भी ये कह के चले जाते हैं, जा मनहूस तुम्हारे, तुम इस टाइम पे सो रहे हो ना, दिन के इस पहर में सो रहे हो, तुम्हारी रोज़ी रोटी गई। और ऐसे लानत भेज कर चले जाते हैं नेकी के फरिश्ते। जितने भी मेरे मुस्लिम भाई बहन होंगे ना वो इस बात से अग्री करेंगे और वो इन बातों को जानते हैं, अगर उन्होंने इस्लाम की किताबें पढ़ी हैं या अपने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि जो सुबह का पहर का टाइम होता है ना, उस टाइम नेकी के फरिश्ते आते हैं रोज़ी रिज़्क बांटने के लिए। और अगर सोता हुआ कोई चला जाता है तो वो इस तरह से ही बोल कर चले जाते हैं। अब बोलो अपनी चालू Appi को कि वो मनहूसियत फैलाती हैं कि नहीं फैलाती हैं। खुद तो है ही ऐसी, अपनी अम्मी को भी ऐसे ही आंकड़ा गिन के उसी गिनती में लेती है। मतलब ये समझती है कि जैसे तुम कच्चे दिल की हो कि तुम्हारी अम्मी भी कच्चे दिल की हैं, हो सकता है भाई तुम ज़्यादा बेहतर जानती हो उनको, लेकिन फिर भी वो कम से कम बड़ी हैं तो इतनी मैच्योरिटी तो उनमें होगी कि कोई भी चीज़ अगर सुनेंगी बाहर से, कोई बच्चे थोड़ी ना है कि एकदम से मचल जाएंगे, उनका मन मचल जाएगा। कहती है अम्मी का फ़ोन आया था तो पूछ रही थी क्या खा रही हो, तो हमने उनको बताया नहीं, हमने कहा कढ़ी, क्योंकि उनका ना दिल फिर ख़राब होगा, उनका फिर दिल ललचाएगा कोरमा नान रोटी सुनकर। हद है भाई, शर्म आनी चाहिए आपको तो यार, अपना content क्रिएट करने के लिए अपनी माँ तक को शेयर कर देती हो। तीन बजने वाले फ्रेंड्स और हम लोग पढ़ते जा रहे हैं और बातें भी करते जा रहे हैं। तो आज चलो भी तस्बीह भी हाथ में लेके दिखा दी और उसके बाद वो जो टप में लेकर आई है, एक तरफ आधी टब भरी हुई है जर्दा से और एक तरफ आधी टब भरी हुई है बिरयानी से, और उसके बावजूद भी अभी तो खाना खा के बैठी थी कुछ देर पहले, फिर खा लेगी। और मैं जर्दा नहीं खा सकती फ्रेंड्स क्योंकि मीठा है। फिर मीठे का रोना धोना चालू। पूरे व्लॉग में देखोगे तो बस रो ही रही है कि मैं मीठा नहीं खा पा रही, मैं मीठा नहीं खा पा रही। भाई तुम खुद अपना <laughs> नफ्स नहीं मार पा रही हो <laughs> और तुम अम्मी को कह रही हो कि बेचारी का जी ललचाएगा। और टब तो देखो ज़रा, अभी हमने उन चीज़ों पे टोका, ये सब चीज़ें कही कि जो इनकी किचन में मग्गे, बाल्टी, टब ये सब होते हैं, तो लोगों ने कहा हमारे घर में ऐसा ही होता है। वो गर्म खाना इतनी बड़ी प्लास्टिक की टब में, जिसकी प्लास्टिक का भी नहीं पता कि वो अच्छी क्वालिटी की है नहीं है कैसी है, जबकि मना करते हैं डॉक्टर लोग, मना करते हैं प्लास्टिक की चीज़ों में कोई भी चीज़ फूड आइटम डालने के लिए, लेकिन ये लोग नहीं सुधरने वाले। वो देखो ज़रा कैसे टब में लेकर आकर ऐसे दिए हैं। भाई इतना बड़ा कोई बर्तन नहीं था तो भाई किसी चीज़ में, बाल्टी में या किसी और चीज़ में, डोलची में, स्टील की डोलची होती है उनमें पैक करके दे देना चाहिए था। एक ही मोहल्ले की बात है। और इनकी जो बाजी है ना, यानी कि उनकी जो ननद है, वो यहाँ की बेटी है और यहीं उनका ससुराल है, यानी कि इनके यहाँ एरिया में वहीं की बेटियों की वहीं शादी हो जाती है। मेरी भाभी भी जहाँ से बिलोंग करती है ना, वहाँ पर भी मोस्टली ऐसे ही होता है कि उनकी ननिहाल भी वहीं है और उनकी जो खालाएँ हैं वो भी वहीं की वहीं ब्याही हुई हैं, उनकी फुप्पी भी वहीं उसी मोहल्ले में ब्याही हुई है। बस हमारी भाभी जो हैं या कुछ एक आध दो और हैं जो कि वहाँ से बाहर अलग शादी हुई है। तो लेकिन एक ही मोहल्ले में होने के बावजूद इनकी बाजी के घर रोज़ा इफ्तार था और रिश्तेदार भी हैं आपस में, लेकिन फिर भी जो है डॉटर खाला का इनविटेशन नहीं था। लेकिन डॉटर खाला का इनविटेशन ना होने के बावजूद भी डॉटर खाला की तो भाई पार्टी हो गई, क्योंकि उनको कोरमा नान रोटी भी यहाँ पे घर पर आ गई, क्योंकि चालू Appi यहाँ पर थी। भाई चालू Appi ने बड़ा अच्छा सा गेम खेला और ज़्यादा बिरयानी भी आ गई और यहीं बैठ के वो सारा का सारा खाना इनको यहीं बैठे बैठे मिल गया। और फिर जर्दे को देखकर कहती है काश मैं तुम्हें खा पाती। अरे रे रे, तुम तो भाई बच्चों से भी परे बच्चे हो। ये तो जब दिखाया था कि तीन बज गए हैं और उसके बाद फिर ये खाना पीना खाया, उसके बाद निकली झूठी कहीं की। आ गए हैं हम घर, अभी तीन बज रहा है। अपने घर पे जाके कह दिए तीन बज रहा है झूठी। जब तुम घर से बाहर नदारत रहोगी, फिर उसके बाद आके ऊपर अटम्बर पे चढ़ जाओगी। अटम्बर बोले तो अपने घर में, अपने कमरे में, अपने फ्लोर पे, तो भैया वो तो करेंगी ना बेचारी। तो वो आ गई और इनके लिए पराठे बना कर रख दिए। अभी एक व्लॉग पहले लाइट से प्रॉब्लम होने वाली <laughs> चालू Appi को अब लाइट से प्रॉब्लम नहीं हो रही है। लाइट बेड पे लगा रखी है, बेड के चारों तरफ, शीशे के चारों तरफ लाइट लगा रखी हैं और कह रही हैं बंद करके ये बहुत अच्छा लगता है, यानी कि घर की सारी लाइटें बंद करके ये लाइटें बहुत अच्छी लगती हैं। तो भाई वो किस लिए लगाई हैं? अगर घर के लाइटों के साथ उसको जलाओगे तो उसका कोई मतलब नहीं बनता, और अगर अंधेरा करके उसको जलाओगे तो फिर अंधेरे में सोने का कोई मतलब नहीं बनता, तो जब तुम्हें उजाला नहीं चाहिए। भाई अपनी बात पर तो टिकी रहा करो, तुम एक्चुअली में कहना क्या चाहती हो? video ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और इस टाइम अभी भी मेरे को थोड़ा सा सर में दर्द हो रहा है, तो इसलिए मैं इसको अब यहीं एंड करूँगी और बहुत सारे पॉइंट्स अभी बाकी हैं, वो हम नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर करेंगे। तो चलिए आप तब तक इसको सुनिए और इन्जॉय कीजिए और अपने प्यारे प्यारे से कमेंट छोड़ना बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। और कोई सा पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा है जो आपने नोट डाउन किया हो लेकिन मेरे से वो चूक गया हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और हाँ, बहुत मज़ेदार पॉइंट्स बाकी हैं अभी, तो ये मत समझिएगा कि ख़त्म हो गया है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।